लोकमान्य तिलक नेशनल अवार्ड। दोस्तों, ये अवार्ड देश के विकास में निस्वार्थ योगदान के लिए दिया जाता है। अब ऐसे में ये अवार्ड PM मोदी को मिलने जा रहा है। तिलक स्मारक मंदिर ट्रस्ट ने यह अवार्ड PM मोदी को देने की घोषणा की, लेकिन इस घोषणा के एक दिन बाद ही कांग्रेस और उद्धव ठाकरे ने इसको लेकर आपत्ति जताई है। जी हाँ, दरअसल यहाँ कांग्रेस और उद्धव ठाकरे का कहना है कि PM मोदी की वो एनसीपी प्रमुख शरद पवार से पुरस्कार स्वीकार करने के लिए तैयार है, जिन पर उन्होंने हाल ही में भ्रष्ट होने का आरोप लगाया था, क्योंकि इस कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में शरद पवार को आमंत्रित किया गया है। दोस्तों, इन नेताओं को ऐसे समय पर आमंत्रित किया गया है जब अपने चाचा शरद पवार से बगावत कर अजीत पवार ने महाराष्ट्र सरकार से हाथ मिला लिया है। उनके उप मुख्यमंत्री पद की शपथ लेने और एनसीपी पर दावा करने के बाद से ही महाराष्ट्र में राजनीतिक उठापटक जारी है। यहाँ आपको ये बता दें कि ट्रस्ट के उपाध्यक्ष रोहित तिलक, जो स्वतंत्रता सेनानी लोकमान्य तिलक के वंशज हैं और राज्य कांग्रेस के महासचिव हैं, उन्होंने सोमवार को PM मोदी को इस साल का तिलक पुरस्कार 1 अगस्त को देने की घोषणा की थी। इसके बाद शिवसेना ने इसका विरोध किया। मीडिया से बात करते हुए उद्धव ठाकरे ने कहा कि उन्हें अखबारों में ये पढ़कर आश्चर्य हुआ कि PM मोदी को शरद पवार से लोकमान्य तिलक पुरस्कार मिलेगा। उद्धव ने कहा कि लोकमान्य तिलक ने ब्रिटिश सरकार से पूछा था कि क्या सरकार का दिमाग खराब हो गया है, लेकिन अब ये सवाल कौन पूछेगा। उद्धव ने कहा है कि जिस पार्टी पर सत्तर हजार करोड़ रुपए के भ्रष्टाचार का आरोप था, वो अब आपके यानी कि बीजेपी के साथ है। शरद पवार आपको पुरस्कार प्रदान करने जा रहे हैं और हमारी पार्टी के दल बदल आपके साथ है। ट्रस्ट के इस कदम से असहमति जताते हुए शहर कांग्रेस प्रमुख अरविंद शिंदे ने कहा कि तिलक स्मारक मंदिर ट्रस्ट के उपाध्यक्ष राज्य कांग्रेस के पदाधिकारी हैं। हमारे नेता राहुल गांधी और कांग्रेस पार्टी मोदी सरकार की नीतियों की आलोचना करते रहते हैं। कांग्रेस नेता द्वारा प्रधानमंत्री मोदी को राष्ट्र निर्माण में उनके योगदान की सराहना करते हुए पुरस्कार देने की घोषणा से पार्टी कार्यकर्ता नाखुश हैं। उन्होंने इस पर नाराजगी जताई है। शहर कांग्रेस ने भी पार्टी की राष्ट्रीय इकाई को पत्र लिखकर कहा कि लोकमान्य तिलक कांग्रेस के आदमी थे, उनके नाम पर PM मोदी को पुरस्कार देने से पार्टी कार्यकर्ताओं और देश भर में गलत संदेश जाएगा। इस पूरे घटनाक्रम पर प्रतिक्रिया देते हुए रोहित तिलक ने कहा कि प्रधानमंत्री को लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार देने पर कांग्रेस की नाराजगी या विरोध की मुझे जानकारी नहीं है, किसी ने भी मुझे ये बात नहीं बताई है। उन्होंने बताया कि इसके अलावा ये समारोह गैर राजनीतिक है और ये पुरस्कार पूर्व में प्रधानमंत्रियों अटल बिहारी वाजपेयी, इंदिरा गांधी और मनमोहन सिंह को दिया जा चुका है। रोहित तिलक ने कहा कि यह पुरस्कार राजनीति, विज्ञान, स्वास्थ्य, बुनियादी ढांचे और सामाजिक क्षेत्र सहित अलग-अलग क्षेत्रों की प्रतिष्ठित हस्तियों को सम्मानित करने के लिए है। उन्होंने कहा कि ट्रस्टियों ने PM मोदी के नाम को अंतिम रूप दिया है। प्रधानमंत्री के सम्मान में आयोजित कार्यक्रम में महाराष्ट्र के राज्यपाल रमेश बैस, मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे, दोनों उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस और नवनियुक्त अजीत पवार के साथ साथ कई प्रमुख नेता, मुख्य अतिथि और एनसीपी नेता शरद पवार के साथ मंच साझा करेंगे। पुरस्कार समारोह में कांग्रेस नेता सुशील कुमार शिंदे, जो ट्रस्ट के ट्रस्टी भी हैं, इस पुरस्कार समारोह में उपस्थित रहेंगे। इन नेताओं को ऐसे समय पर आमंत्रित किया गया है जब अपने चाचा शरद पवार से बगावत कर अजीत पवार ने महाराष्ट्र सरकार से हाथ मिला लिया है। उनके उप मुख्यमंत्री पद की शपथ लेने और एनसीपी पर दावा करने के बाद से ही महाराष्ट्र में राजनीतिक उठापटक जारी है। हालांकि इसका विरोध अब शिवसेना के जो नेता हैं यानी कि उद्धव ठाकरे ने इसका विरोध किया है और उन्होंने कहा कि क्या PM मोदी एक ऐसे नेता से जिन पर भ्रष्टाचार का आरोप उन्होंने लगाया था, क्या एक ऐसे नेता से आप पुरस्कार लेना चाहेंगे? देखिए, इसको लेकर आप क्या सोचते हैं, जो उद्धव ठाकरे ने कहा क्या वो सही है या फिर गलत? आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।